आज का टॉपिक रहेगा मलेरिया, जिसे हम जूड़ी बुखार के नाम से भी जानते हैं। मलेरिया प्रारंभिक समय से ही एक विनाशकारी रोग रहा है। इसके कारण सेनाएँ युद्ध में नष्ट हो गईं, विभिन्न देश बर्बाद हो गए और देशों की उन्नति रुक गई। मलेरिया के कारण प्रतिवर्ष करोड़ों व्यक्ति मर जाते हैं। अकेले भारत में ही लाखों मनुष्य इसका शिकार हो जाते हैं। 1880 में लेवरॉन नामक वैज्ञानिक ने पता लगाया कि मनुष्य में मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ परजीवी के संक्रमण से होता है, जबकि प्लाज्मोडियम के वाहक का पता रोनाल्ड रास नामक वैज्ञानिक ने लगाया। इन्होंने मादा एनाफिलीज मच्छर के अंदर प्लाज्मोडियम की उपस्थिति को देखा। इस कार्य के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला। मनुष्य में मलेरिया फैलाने वाली प्लाज्मोडियम की चार जातियाँ हैं, जैसे Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae तथा प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम। मलेरिया का बुखार चढ़ने से पहले रोगी की भूख मर जाती है, उसे कब्ज हो जाता है, मुँह सूखने लगता है, सिर पेशियों और जोड़ों में अत्यधिक दर्द होता है, जी मचलाने लगता है। ये सभी लक्षण पूर्व लक्षण कहलाते हैं। लेकिन इसके बाद जब भी मलेरिया का दौरा पड़ता है तो इसमें पहले रोगी को ठंड लगकर कपकपी शुरू हो जाती है, धड़कन बढ़ जाती है, कमर और सिर में दर्द होने लगता है, कभी-कभी उल्टी भी हो जाती है। इस दौरे को जूड़ी प्रावस्था कहा जाता है। लगभग एक घंटे बाद कपकपी बंद हो जाती है और शरीर का टेम्परेचर बढ़कर 104 से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। कुछ घंटे बाद शरीर से अत्यधिक पसीना निकलता है, धीरे-धीरे ताप कम हो जाता है। अंत में रोगी थकावट और कमजोरी का अनुभव करते हुए नॉर्मल हो जाता है, अर्थात सामान्य हो जाता है। अब समझते हैं मलेरिया के भेद या टाइप्स ऑफ मलेरिया। समय सीमा के आधार पर मलेरिया रोग चार प्रकार का होता है। जैसे कि पहला प्रकार है तृतीयक मलेरिया। इसमें मलेरिया का दौरा प्रति 48 घंटे बाद या हर तीसरे दिन आता है। तृतीयक malaria Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum तथा प्लाज्मोडियम ओवेल के संक्रमण से होता है। इसका दूसरा प्रकार है चतुर्थक मलेरिया। इसमें मलेरिया का दौरा प्रति बहत्तर घंटे बाद अर्थात हर चौथे दिन आता है। इसका संक्रमण प्लाज्मोडियम मलेरी के द्वारा होता है। दैनिक मलेरिया, इसमें मलेरिया का दौरा प्रतिदिन आता है। यह प्लाज्मोडियम की एक से अधिक जातियों के संक्रमण के कारण होता है। और अंतिम रूप है इसका आवर्ती मलेरिया। एक बार रोग ठीक हो जाने के बाद भी फिर कभी भी अपने आप दोबारा जब मलेरिया का दौरा शुरू हो जाए एक लंबे समय के बाद, तो इसे कहते हैं आवर्ती मलेरिया।
मलेरिया के रोगी में कमजोरी तो आती ही है, साथ में उसका जो स्प्लीन होता है अर्थात प्लीहा जिसे कहते हैं वो बढ़ जाता है, रुधिर की कमी हो जाती है, पीलिया रोग भी हो सकता है और यहाँ तक कि यदि उसका इलाज सही तरह से ना हो पाए तो उसकी मृत्यु भी हो सकती है। मलेरिया के उपचार के लिए पिछले 300 वर्षों से कुनैन औषधि बनाई गई है, उसी का उपयोग होता रहा है और कई बार परीक्षाओं में भी पूछा गया है, कई प्रकार की जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें पूछा गया मलेरिया रोग के उपचार के लिए कौन सी औषधि प्रारंभिक समय से इस्तेमाल की जा रही, तो आप लोग याद रखें कुनैन। इसके अलावा भारत, श्रीलंका आदि देशों में सिनकोना की छाल से इसकी औषधि तैयार की जाती है। आजकल मार्केट में मलेरिया उपचार के लिए विभिन्न प्रकार की औषधियाँ बनाई जा चुकी हैं, जैसे मेलोसाइड, एमक्विन, बेसोक्विन, कामोक्विन, क्लोरोक्विन आदि। अब समझेंगे मलेरिया की रोकथाम। तो आप लोग जानते ही हैं कि मलेरिया का मेन कारण है मच्छर। मच्छरों के कारण प्लाज्मोडियम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में चला जाता है। अगर इसे रोकना है तो हमें मच्छरों का ही संहार करना पड़ेगा। हमारे देश में कुछ वर्षों से मलेरिया से निपटने के लिए राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन योजना चल रही है। घरों के आसपास पानी एकत्रित न होने दें। खिड़की और दरवाज़ों में जाली का प्रयोग करें। नालियों में जल निकलने की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। घर के आसपास सफाई का वातावरण रखना चाहिए तथा मच्छरदानी लगाकर सोना चाहिए। इन सभी उपायों को करके हम मलेरिया से बच सकते हैं।